नमस्कार साथियों, आपका इस चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। साथियों, आज मैं लेकर आया हूं इस चैनल पे 2020-22 2020-22 का जो सेशन है उसका 2020-22 का जो सेशन है, इस सेशन में जो बीएड का एग्ज़ाम चल रहा है फ़र्स्ट ईयर का, उसका हम लेकर हाजिर हैं आपका क्वेश्चन जो यूनिवर्सिटी के तरफ से पूछा गया है। इसमें आपको सबसे पहले इंस्ट्रक्शन पढ़ लेना चाहिए। टोटल फर्स्ट जो पेपर है, ये पेपर है चाइल्डहुड एंड ग्रोइंग अप का। ये चाइल्डहुड एंड ग्रोइंग अप ये फर्स्ट पेपर होता है। इसका कोड जो है साथियों वो 101 होता है। इसका कोड ये 101 देख पा रहे होंगे, ये आपका कोड है। इस कोड से आपको पता चल जाएगा कि ये कौन सा सब्जेक्ट है। उसके बाद हम साथियों बात करते हैं कि इसका इंस्ट्रक्शन में टोटल ये थ्री आवर का एग्जाम होता है, टोटल 80 मार्क्स का क्वेश्चन आता है और इसमें अपने शब्दों में आंसर देना रहता है। सभी प्रश्नों के मान बराबर हैं और टोटल यूनिट फाइव, टोटल पाँच यूनिट में पूछे जाते हैं और हर एक यूनिट में दो क्वेश्चंस होते हैं, पर यूनिट में दो क्वेश्चंस होते हैं और एक यूनिट से कोई एक ही क्वेश्चन का आंसर देना रहता है। जैसा कि आप साथियों देख रहे हैं, ये यूनिट वन है, यूनिट वन का ये पहला क्वेश्चन है, ये दूसरा क्वेश्चन है। तो कुल मिलाकर इसमें से किसी एक का क्वेश्चन का आंसर देना है। और फिर इसी तरीके से अगर हम आगे बढ़ें तो आपका यहाँ यूनिट टू है और यूनिट टू में भी दो क्वेश्चंस है, तीसरा और चौथा करके इसमें से किसी एक का क्वेश्चन देना है। तो कुछ इस तरीके से आपका ये कुछ पूछा हुआ क्वेश्चंस है। इसमें पहला यूनिट का ये क्वेश्चन देख रहे हैं, क्वेश्चन नंबर वन, जिसमें एक्सप्लेन कर रहा है ग्रोथ को और ये डेवलपमेंट से किस प्रकार डिफरेंट है। फिर एरिक्सन्स के जो थ्योरी है वो उसके थ्योरी को एक्सप्लेन करने के लिए कह रहा है। फिर यूनिट टू का बात करें तो इसमें दो क्वेश्चंस है। इसमें तीसरा क्वेश्चन में बोल रहा है कि रोल ऑफ टीचर्स का क्या रोल होता है टीचर को एडोलेसेंट के प्रॉब्लम को सॉल्व करने में। और नंबर फोर है how is the maturation and development inter related, यानी कि मैचुरेशन और डेवलपमेंट एक दूसरे से कैसे इंटर रिलेटेड होते हैं, इसके बारे में पूछ रहा है। और कुछ यूनिट थ्री का क्वेश्चन है, टोटल फाइव यूनिट्स में, जैसा कि हम आपको बताएं साथियों, फाइव यूनिट्स में पूछता है क्वेश्चंस। इस थ्री थर्ड यूनिट में भी थर्ड यूनिट में भी आपका दो क्वेश्चंस है। इसमें क्वेश्चन नंबर फाइव कह रहा है explain the role of society and educational institution in promoting gender equality, यानी कि जेंडर इक्वलिटी को बढ़ावा देने में सोसाइटी और एजुकेशनल का क्या भूमिका होना चाहिए इसको बताना है। नंबर सिक्स बोल रहा है family of socialization agency in child development, यानी कि जो चाइल्ड डेवलपमेंट है उसमें हमारा सोशल इन्वायरमेंट किस प्रकार भागीदारी निभाता है इसके बारे में एक्सप्लेन करना है साथियों। उसी तरीके से आगे बढ़े तो यूनिट फाइव है और यूनिट फाइव में भी आपके आ, कुल मिलाकर दो क्वेश्चंस हैं होते हैं, यानी सभी यूनिट में दो दो क्वेश्चंस हैं और सभी यूनिट से आपको सभी यूनिट का क्वेश्चन करना है, एक यूनिट का कम से कम एक क्वेश्चन करना ही करना है। What is the learning style, इसमें क्वेश्चन पूछा है कि लर्निंग स्टाइल को डिफाइन करिए और elaborate various type of learning, यानी कि कितने तरह के लर्निंग स्टाइल आप अपना सकते हैं और इसमें से सबसे बेस्ट आप किसको चूज करेंगे लर्निंग स्टूडेंट्स को बताने समझाने के लिए, तो इसके बारे में एक्सप्लेन करना है। अगर आप ये क्वेश्चन नहीं कर पा रहे हैं तो क्वेश्चन नंबर एट भी है इस यूनिट का। A knowledge of individual differences essential for the teacher comment, बोल रहा है कि आ, एक टीचर के लिए किस प्रकार नॉलेज जो है इंडिविजुअल होना चाहिए अलग अलग इस डिफरेंसेस कंडीशन में। और उसके बाद हम यूनिट फाइव का बात करें तो यूनिट फाइव में कुछ इस तरीके से क्वेश्चन है, एक नाइन नंबर करके और एक टेन नंबर करके। तो इस चाइल्डहुड एंड ग्रोइंग अप जो आपका फर्स्ट पेपर होता है इसमें टोटल टेन क्वेश्चन आते हैं, पाँच यूनिट में होते हैं और इसमें से पाँच क्वेश्चंस का आंसर देना रहता है सब यूनिट का एक एक। तो इसमें एक क्वेश्चन है, देख रहे हैं nine number, what is the influence of media technology, यानी कि मीडिया का क्या प्रभाव है और ये लर्निंग लर्नर को किस प्रकार ये यूजफुल है इसके बारे में। नंबर टेन है analysis the causes of parent child conflict during adolescence, बोल रहा है कि जब कोई बच्चों बच्चे किशोरावस्था में रहते हैं, एडोलेसेंस के फॉर्म में रहते हैं, तो माता पिता को किस प्रकार से कारणों से जूझना पड़ता है। तो कुछ इस प्रकार थे क्वेश्चन साथियों। I hope कि आपको कुछ बीएड एग्जाम में अगर आप इस यूनिवर्सिटी से होंगे, खासकर MMHAPU से, मौलाना मजहरुल हक से, तो कुछ इस तरीके से क्वेश्चन पूछे जाते हैं आपको। इसको इन क्वेश्चंस को देखकर कुछ आइडिया लगेगा कि किस प्रकार हमें पढ़ना चाहिए, कौन-कौन से क्वेश्चन आ रहे हैं। तो साथियों फिर हम नेक्स्ट पेपर का भी कुछ वीडियो अपलोड करेंगे। अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो आप इसको ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।